अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम है मोहम्मद यूनस और आप देख रहे हैं जॉब्स विद मोहम्मद यूनस के साथ। आज हम जिस ऐड का ज़िक्र करने जा रहे हैं वो है एड नंबर थर्टी टू जो सन 2023 को आया था जॉब इकतीस दिसंबर सन 2023 में ये जॉब अनाउंस हुई थी पीपीएससी के थ्रू और न्यूज़पेपर के अंदर भी पब्लिश हुई थी। ये है एड नंबर थर्टी टू और इसके अंदर जो जॉब्स अनाउंस हुई हैं उसके उसके बारे में हम आपको बताते हैं कि वो कौन कौन सी जॉब्स हैं और उसके अंदर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और उसका सिलेबस क्या होगा और एज क्या होगी और उस पर कौन कौन से लोग किस क्वालिफिकेशन वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो इसी तरह के मज़ीद वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इसके अंदर जो सबसे पहले जो जॉब्स आई हैं, जो सबसे पहले नंबर पर जॉब आई है वो है office of commissioner Sargodha division के अंदर। ये होती है बोर्ड ऑफ़ रेवेन्यू के अंदर जॉब होती है, जिनके, जिनका काम होता है कि रेवेन्यू इकट्ठा करना, टैक्सेस इकट्ठे करने। तो ये जो है इसकी एक पोस्ट है, ओपन मेरिट पे है, इस पर कोई कोटा नहीं है क्योंकि सीट ही एक है। और ये बीएस जो बेसिक पे स्केल है इसका वो ग्यारहवां है, कैशियर की जॉब है। और जो है ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पर तीन साल के लिए है, तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट होगा पहले और उसके बाद ज़्यादातर ऐसा होता है कि उन्हीं को आगे परमानेंट कर दिया जाता है कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म करके। तो इसके लिए जो बेसिकली क्वालिफ़िकेशन है वो क्या है, वो है ग्रेजुएट सेकंड डिवीज़न होनी चाहिए, आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए सेकंड डिवीज़न के साथ, जो कि पीपीएससी का बेसिक क्राइटेरिया होता है सेकंड डिवीज़न, और वो भी किसी रिकग्नाइज यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए। तो इसके लिए जो एज है मेल के लिए वो क्या है, वो अठारह साल है, अठारह से लेकर पच्चीस तक, और पाँच साल उसकी एज रिलैक्सेशन भी है। और टोटल अगर किसी की थर्टी ईयर तक एज है तो अठारह से लेकर तीस तक तो अप्लाई कर सकता है। अगर फीमेल्स की एज तो वो अठारह से लेकर तैंतीस साल तक, अठारह से लेकर पच्चीस तक तो एज की लिमिट है और आठ साल की रिलैक्सेशन दी गई है, और वो कोई भी तैंतीस साल तक फ़ीमेल अप्लाई कर सकती है। तो इसमें कोई भी सेक्स के लोग मीन्स के मेल, फीमेल, ट्रांसजेंडर कोई भी अप्लाई कर सकता है। और इसके अंदर तीनों जो है ना कोई भी अप्लाई कर सकता है। डोमिसाइल किसका होना चाहिए? डोमिसाइल के लिए सरगोधा डिवीज़न ओनली, भक्कर, खुशाब और मियाँ वाली। अब सरगोधा डिवीज़न में होनी चाहिए और उसके अंदर सरगोधा, भक्कर, खुशाब और मियाँ वाली ये सिर्फ लोग अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अंदर जो पेपर का सिलेबस होगा वो क्या होगा, वो जॉब रिलेटेड जो क्वेश्चन होंगे वो पचास परसेंट होंगे और जनरल एबिलिटी इंक्लूड जो होगी वो फिफ्टी परसेंट होगी। और उसके अंदर क्या होगा, जीके होगा, Pakistan स्टडीज़ होगी, करंट अफेयर होगा, ज्योग्राफी होगी, बेसिक मैथमेटिक्स होगी, इंग्लिश होगी, उर्दू होगा और everyday science and basic computer studies होगी। तो ये है बेसिकली कैशियर के लिए जॉब, जो इसके अंदर फिफ्टी परसेंट जो होगा वो जॉब रिलेटेड एमसीक्यूज़ होंगे। और इसके साथ साथ जो दूसरी जॉब हमारे पास आई है वो है, आज जो हमारे पास सीट्स अनाउंस हुई हैं वो है पंजाब प्रोविंशियल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी, जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के अंदर है, दो पोस्टें हैं और ये दोनों की दोनों मेरिट पर है, कोई कोटा नहीं है इसके अंदर। कोटा सिस्टम बेसिकली ये होता है कि अगर किसी भी फीमेल्स के लिए या जॉब वालों के लिए डिपार्टमेंटल कोटा नहीं है, ये दोनों के दोनों मेरिट पर होंगी। उसके अंदर जो बेसिक पे स्केल है वो चौदहवें स्केल की ये जॉब है और इसके अंदर जो डेजिग्नेशन होगा वो होगा ट्रांसपोर्ट सब इंस्पेक्टर होगा और इसका पाँच साल का कॉन्ट्रैक्ट होगा और इसके लिए भी आपकी बीए होनी चाहिए और बीए किसी रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए और इसके लिए जो मेल हैं, जो लड़के हैं वो 21 साल से लेकर 35 साल तक अप्लाई कर सकते हैं और फीमेल जो है वो 21 साल से लेकर 38 साल तक अप्लाई कर सकती हैं। और इसके अंदर जो हमारे पास जेंडर है वो तीनों gender male, female and transgender भी अप्लाई कर सकते हैं और ये आल पंजाब बेसिस पे, इसके अंदर कोई भी ऐसा नहीं है कि कोई किसी ख़ास डिवीज़न या ज़िले का, इसके अंदर सब के सब लोग अप्लाई कर सकते हैं पूरे पंजाब से। और इसकी जो पोस्टिंग हो वो, वो कहीं भी पंजाब के अंदर हो सकती है। और इसका सिंपल वन पेपर एमसीक्यूज़ होगा जिसके अंदर जो बेसिकली पैटर्न होता है, सारे जो वन पेपर होते हैं तो वो बिल्कुल सेम होगा इसका वन पेपर पैटर्न। और तीसरे नंबर पर जो हमारे पास सीट्स आई हैं वो हैं Punjab food authority food department के अंदर और ये बीस सीटें हैं और बीस सीटों के में से तेरह जो है वो ओपन मेरिट है, वुमेन कोटा सिर्फ चार सीटें हैं, स्पेशल पर्सन कोटा दो है, माइनॉरिटी कोटा वन है। अभी जैसे आ गया वुमेन कोटा, तो ये चार जो सीटें हैं वुमेन कोटा है, इसमें चार वुमेन्स ही लगेंगी। स्पेशल पर्सन जो होंगे ये दो सीटें स्पेशल पर्सन को ही दी जाएंगी और जो माइनॉरिटी कोटा है इसमें गैर मुस्लिम ही लगेंगे। जो तेरह मेरिट की सीटें हैं उस पर भी ये लोग अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो कोटे की सीटें हैं उन पर सिर्फ फीमेल या स्पेशल पर्सन या माइनॉरिटी वाले लोग ही लगेंगे। तो ये जो इसका बेसिक पे स्केल है वो पंद्रहवां अकाउंटेंट की जॉब है और ये on contract base for the period of three years, और ये तीन साल तक का कॉन्ट्रैक्ट होगा। उसके बाद माइट भी इनको मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि इनको परमानेंट कर दिया जाता है, नाइन्टी नाइन परसेंट चांसेस होते हैं। और इसकी जो क्वालिफिकेशन है वो बीए होनी चाहिए, बीकॉम होनी चाहिए सेकंड डिवीजन के साथ with three year experience as accountant. और वो बंदा या, या फीमेल जो इसके लिए अप्लाई कर रहा है उसका कम अज़ कम एज अकाउंटेंट के तौर पर तीन साल का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है इस जॉब के लिए। और only practical experience is relevant field after prescribed qualification shall be considered. तो वो कहते हैं कि इसके लिए जो हमारा हमने एक्सपीरियंस लिखा है वो लाजमी होना चाहिए उस बंदे के पास। और दूसरा इसके अंदर पॉइंट ये लिखा गया है कि जो एक्सपीरियंस होना चाहिए वो भी किसी प्राइवेट किसी अदारे से भी उसको मतलब समझा जा सकता है कि हाँ भी इसका एक्सपीरियंस है। फ़र्ज़ किया कि वो किसी प्राइवेट इदारे में बंदा काम करता रहा या वो फीमेल काम करती रही या वो ट्रांसजेंडर काम करता रहा है तो उसको भी वो एज आ एक्सपीरियंस कंसीडर करेंगे। उसके अंदर शर्त उन्होंने ये लगाई है कि रजिस्टर होना चाहिए वो किसी भी एस ई सी पी इदारे से या फिर रजिस्टर ऑफ फर्म से होनी चाहिए या फिर एनी अदर रेगुलेटरी अथॉरिटी या किसी भी रेगुलेटरी अथॉरिटी से वो रजिस्टर्ड होना चाहिए। तो इसके लिए जो मेल की एज लिमिट है वो तेईस साल से लेकर पैंतीस साल तक है और फीमेल की जो एज है वो तेईस साल से लेकर ट्वेंटी थ्री ईयर से लेकर थर्टी एट ईयर्स तक है।
और इसके अंदर भी मेल फीमेल ट्रांसजेंडर तीनों अप्लाई कर सकते हैं और ये भी पूरे पंजाब से कोई भी अप्लाई कर सकता है। डोमिसाइल पंजाब बेसिस पे होना चाहिए, किसी भी पंजाब के सूबे, पंजाब के किसी भी डिस्ट्रिक्ट से, किसी भी डिवीज़न से अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी पोस्टिंग जो होगी वो भी पंजाब के अंदर कहीं से भी, कहाँ, कहीं पर भी हो सकती है। और इसके अंदर जो लास्ट चीज़ है सिलेबस, तो इसका जो बी, इसका जो वन पेपर होगा सौ मार्क्स का, नाइन्टी मिनट के अंदर अपने इसको पेपर को कंप्लीट करना होगा। और बी कॉम के रिलेटेड एम सी क्यू जो होंगे वो पचास होंगे और जनरल एबिलिटी इंक्लूडिंग जो होगा वो पचास परसेंट का होगा, जिसके अंदर वही G K, Pakistan studies, current affairs, geography, English, Urdu, everyday science, basic mathematics and basic computer studies होगा। और, और इसकी जो क्लोजिंग डेट है वो है पंद्रह जनवरी सन दो हज़ार चौबीस, पंद्रह जनवरी सन दो हज़ार चौबीस। इसको अपने अपने माइंड में रखना है और इस पर फ़ौरन अप्लाई कर दें और इंशाअल्लाह आप इस पर ज़रूर कामयाब होंगे और तैयारी करते रहें। सो स्टे ट्यून, अल्लाह हाफिज़। इसी तरह की मोर वीडियोस जैसे ही कोई advertisement आएगी उसको देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। स्टे ट्यून, अल्लाह हाफिज़।